जल्पे गड़ी सर्किट बेंच आधालात्मा दीमल गुरुंग आनी रोशन गीरी को अग्रिम जमानात को मुद्धा फेरी टर्यो। कलकतामा वकिल हरु माथी पुलीशिय अतिचार भाय को प्रतिबात्मा जल्पाई गड़ी बार एसोसियेशन ले कामकास थप राखे पचिने बिहिबात मामिला को सुनवाई होनु सकेना। मुर्चा अदेक्षब बिने तामांगले हाई को सर्किट बेंच को आदेसलाई अवामानना गरेको मुर्चा वीमल खेमाका प्रवक्ता बीपी बजगाई को आरो। मुर्चा अदेक्षब बिने तामांगले भोली सुप्रबाल दार्जलिंग बिदान सबा उपचनाव को नामांकन भरने। तामांको उमेद्वारिता नामंकन अनी चुनाव प्रचारला लियरा अनी थापाले दार्जलिंग मैं डेरा हलेको केशब राज पोखरेल अनी संदीप छेत्री को बनाई। कलकता को हावडा कोट का वक्किल हरु माथी पस्चिम मंगाल पुलिस को बरबर अत्याचार बिरुद्ध सिल्गडी कोट का वक्किल हरुले निकाले ब्यापक पिक्छोप रैली। प्रानी संपदा पिकास बिवाग द्वारा खंडदुई छेत्र का 4-13 जनाल महीला लाबार्थी हरुलाई पोल्टरी कुखरा को चल्ला बितरन। जल्पाई गोडी सर्कीट बेंच मा सुन्वाई एकपल्टर फेरी टरेर गहे को छा। कोलकतामा अदालत परिशनमा फसेर पुलिस द्वारा वकील हरु माथी गरिये को कतित अत्याचार को विरुद्द जल्पाई गोडी बार एसुसेसनले अदालत को संपुडा कामकाज बंद गरी दिये काले बिमल गुरुंग औनी रोशनगीरी हरुको अंतरीम जमानत को मामिला माथी आजा सुन्वाई हुना सके ना सरकरी वकिल साइकत चाठजी ले बताया अनुसार आजा को मामिला को सुन्वाई भोली हुआ त्यसको पछे हुना सकने छा और कुतिरोज जल्पैगोडी बार एस्वाशेशन कलकाता हाई कोट का जल्पैगोडी सरकीट बेंज उपाधेक्छ गौतम पालले कलकातामा वकिल हरु माथी पुलीस द्वारा गरियेको कथित अत्यचार ले गर्दा सम्पुर्णा वकिल हरु अईले अतेंते दुखी बने जल्पैगोडी जिल्ला दायर अनी सरकीट बेंज माँ कामकाज ठप राखने निर्ने लियेका हुन। गोषको खंडपीट मा गोजमुमा नेता विमल गुरुंग अनी रोशनगीर को अगरिम जमानत को याचिका सहीत मोट छेयातर वटा मामिला हरु माथी सुनवाई हुनु थियो। पदलती कारवाईलाई ठप राखी दिये काले मामिला को सुनाई हुनु न सकेको फो। पदलती कारवाईलाई हुनु पदलती कारवाईलाई हुनु थियो। आजके आजके आमरा कोर्ट कोर्बोना आमरा ओनारबुल डिविशन बेंच के जानी के दिये इछी। अमादे इस इद्धान तो आजके दिने जन्न बहल थागवे तो आगामिकाल जामन पोठ और कफा किलो शेभवी होगे सार्कीटे अजके जे मामला गुली चिलो शेगली याखन काल के राखते पारें जास्टिस रा वा अन्नोता डेट सिप्थ होते पारें सिदुल सिप्थ होते पारें आजके जेतु लाईयारा काच कर वे ना आजके जे चोलिष ना पंचस्टा मैता छिलो शेटा जास्टिस रा किभवे रागवे नाकि परेर स्लाब रागवे नाकि आगामिकाल कोड़े देबेन शेया तिक बोजार आच्छा ना शेटा उन्नारा आम्रा जेतु कोनो काच कर वोना एटा ही आमादेर उन्खोर भी से आम्रा आजके कोनो धहन ने काजी कर वोना कोलकाता आए आइन जीवी देरुपोर पुलीशेर जे बर्बरुचीत अत्ताचार हो एचे जे भावे पुलीश लाठी चार्च करे लाईयार देरुपूर कोता ना थागे जे आमार कोलिक देर एभावे मेरे चे कुडी बाई जोनके होस्किलाले पाटी इन्जीवी यह वस्ते अम्रा काच कोरते पारी नाम्रा मानुस्रिक भावे कोब बिद्ध अस्त्रा आपना नामो पुलीशेर जालपाईगुरी बारासी शेर और क्यालकाटा ह चेर मेन बिनाई तामंग माथी हाई कोट को आदेश लाई अव हेलाना गरीको आरोप लगाये का छन। भीबासीर गडिमा एवटा पत्रकार सम्मिलन डाकेर प्रभक्ता बजगाईले भनी अनुसार हाई कोट ले एक निर्देश जारी गर्दे कुनाई पनी ब्यक्ति ले ग बमान्य हो तामंको यस्तो स्वाग घोसित गोजामुमा उमे द्वारी तालाई बजगाईले बिरोध जनाई का छन। और को तीरा आसन्ना दार्जलिंग बिदान सबा उपचुनावला केंद्रा पार्थी दिने बिशामा गोर्खा जनमुक्ति मोर्चा बिमल गुरुम खेम अले सबैसित सर्शला गरेरा नाई फैसला लिने प्रभक्ता बजगाईले बतायका छन। गोजममुका दुबाई खेमाले निर्दलिय उमेद्वार को रुपमा दार्जलिंग बिदान सबा उपचुनावला लड़न सकने तरत पाटिक प्रतिक चीनह भने प्रयोक गर्न नपाउने बतायको थियो। यस पतलालीर गोजममुका अध्यक्सा बिने तामांग को नाम मोर्चा को आधेकारिक प्रार्थिय गुरूपमा अगी बाटै गोशित गरी शक्किये को छो। जी टीए कावी जो बीवे चेयर परशने बिने तामांग जी ने एकल एक रीडियो जारी किया। जिस पर उन्हेंने कहा कि वो गोजममुके कैंडिडेट के तौर पर गुर्खा जनमुक्ती मोर्चा के कैंडिडेट के तौर पर चुनाव लड़ेंगे। और उन्होंने अदालत की बात पूर रेफरेंस देते हुए कहा। लेकिन वो रेफरेंस गलत है। ये कंटेंट है कोड की। क्योंकि गुर्खा जनमुक्ती मोर्चा पार्टी ने एक सेप्टेंबर 2017 को उन्हें पार्टी से निश्पासित किया था। अबिने पंथी बोलके वो लोग चुनाओ लड़ेंगे गुर्खा जनमुक्ती मोर्चा की करब से। ये सरासर गलत है क्योंकि मेरे पास पूर्ट का ओर्डर है। और जहां पर वो बात कही गई है मैं आपको ये दिखा रहा हूँ। लेकिन अदालत ने जो कहा उसको हम लोग मानते हैं। लेकिन हम लोगों को गुमरहा नहीं करेंगे कि जिजेमिम पार्टी के नाम से खड़ा होगा। क्योंकि अदालत ने कहा है कि इंडिपैंडेंट होना है। और अदालत का आवमानना भी ए कंटेम्प अफ कोड भी है GTA प्रानी संपदा विकास बिभाग कालिबुंखंड दुई द्वारा भीबार जम्मा 413 जना लाबार्थी मानी सरूलाई 10-10 वटा गरी पोल्ट्री कुखरा को चला बितरन गरियो पेदों वेटेनरी कारेलाई मा यस दिन विभागिया अधिकारी एबं कर्मचारी हरूले छेत्र का बिभिन्दा स्वाइम सायता समुह सिता संबंदित पोल्ट्री कुखरा पालन गरने लाबार्थी महिला किसान हरूलाई उक्ता चिंगना हरू बितरन गरियेको हो बिभागले किसान हरूलाई स्वार निर्बर बनावने दिशामा चाले को पच्छेप अंतरगत खंड़ दुई अंतरगत जम्मा दुई हजार अस्टी जाना महिला किसान हरूलाई उक्ता पोल्ट्री चल्ला बितरन गरने लग्छा राखे को छा प्राणी संपत्व विकास भी आग हंड़ दुई अंतरगत यो एससी ग्रूप हरूलाई हमने प्रासो थेरा मेंबर हरूलाई दॉस दॉस अगरी करना यो आरायर किसा जितरन गरी रहे दाखाऊ यो बाक में को उदेश सा की होला सर्थ यो बाकी को आउड़ दिन मा भेरी बारी इन था उत्वा आमनों दूए अधार थे जा अधिक अधिक कर यो रहा है यो बॉरह है ने वह रहा है रिमेनी गवा प्राणी ने रहा है कलकत्ता को हाउडा आदलत्म पसेर राज्य पुलिस ले कोट का वकील हरु माती कथित रुपले बरबर अत्यचार गरेको घटनालाई बीरो जता हुतें सिलगडी आदलत्म पसेर राज्य पुलिस ले कोट बाटा सुरुभारा हासमे चोक हिलकाट रोट मुदै पुना कोट मा आयरा समाप्ता भाय को थियो को की क mésी रुप सकत का रुपले पुपले कोशन अका प्निफक को तोह कि रुपले मुपले लेको मुपले सेर्णी मुपले मुपले स्तांऑ बसकत कर लेकोई धने सु CarmIch topics विकलũाट USA परदोवे देल परदोश्राए अनुदेलक दूदधोश्राइक ऐसाथ चानार्यर्से उपने यताश्राए डिवे सुआतार्यर्सुदूदूदूदूदूदूदूदू. कि बाफ चाने कि ऑगांवारब घंद आजे ने पह पुम्हाराओं को अंकार होड़ आजए एर पोजिवार सोल्भी आज़ आज़ को मुश्यों बितु होड़ार आर जखने कौमिशन, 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 कौमिशन बिये हैं आमना काम जाएगार आजके अज़के आम गौर्खा जनमुक्तिमैंच अदग्छ बिनाई तामंगले भोली सुक्रबार दार्जलें बिधान चाबा उपचो नावखो निमति आपनो उमेर द्वारी था जताउं दै नामंकन भर्ने कारकम रहेगो छा यस बारे अधिक जानकारी गराउं दै गोजमुमो युवाने ता संदिप छेत्रीले बिहबार मीडियाला जानकारी दी अनुसार भोली दार्जिलिंग रेल्वे स्टेशन देखी एवटा बिसाल रेली निका कालेरा सहर हुदै जिल्लापाल कारेलाई पुगी नामंकन भर्ने छानुसार भोली गोर्खा जनमुक्ति मोर्चा दाजलिंग महकुमा समेतिका पक्सवाट नियालाई गोर्खियाव बादन टकनेवदे विशेजगरी आजा हमी हजुआला के जानकारी गराना चान्चमवने देखे भोली गोर्खा जनमुक्ति मोर्चा कें़ रियार दियक्स अदनिया बिने तामंच जुले आफनी सब्सक्रा भरी राहेकोछ बिदान सबा उपाचुनाव कुनिमित कर Надоक्रे जथि पनी गोर्खा जनमुक्ति मोर्चा का समर्थ करून उन्छ हम्रा पाटी काले करता हारून च, हम्रा नेत्य तुवारून च, बोली, 10 बजी, दाजलिंक रेज्वेड़ श्टेशन मा ब्यापकृरूप मा भय लाबाय दिने मा अपील करते चुँ अब भोली, दाजलिंक रेज्वेड़ श्टेशन पाट योटा रैली योटा जुलूष न नामांकन पत्र बिदायक को निम्ती नामांकन पत्र बोली बोरनेचा यासरीने अरका मोर्चा नेता केशवराज पोखरेले मीडिया बयान जारी गर दै मोर्चा अदग्चा बिने तामंगले जीटिये बोर्ड अद्मिनिस्ट्रेशन को चियर्मेन को पदलाई त्याग दै डार्जलिंक बिदान सबाद सीट को उपचुनाओं को निम्ती उमेर द्वारी ता दी रहे को जानकारी गराय का छन अर्गुतिरा बिपक्ची हरुले गता लोक्साबा चुनाओं मा जस्तै उपचुनाओं मा पनी बाहिर बात उमेद्वार लियाओने तायारी गरी रहे को दाविगर दै कोख्रेले कडाद प्रतिरोद चनाए सवे सवे जन साधन दामे आवान गना चान छो जसरी सत्रों लोक्साबा चुनाओं मा दार्जनिंग पाल्लामेन टी कंस्टिवाची पईसामा बिगरी भायक तियो तियो शीट बाई लबर उमेद्वार लियार तेसरी नहीं या एक पक्षमा स्रीमान बिनेत आमांगले जात क्यान जंगल पूस्नि रूग को निमति रू को देशन ना गल्डे माले को निमति नन वब टेसरी मौन रोज को निमति संपध not ओर समो 2 ईजए सम़्िस सीत कोनिamız अ इस्माइ नेम्ले और रव्क पारैयि पैसा वाला भएक्थे लाए पाइसा मांज और ने को एमलेस सीत बे देल्ले गर जन्ता सजग भजिनोस तपायने मेरो भोट बिक्ली हुने यो प्रथारा तपायने मेरो रोक्नु गर्षा अनि आमी अगय चेताव चेताव लिद्ना चांच हूँ हेर नोस दार्चिलिंग पाला को गरिमाला याथावत राग दै यही को मान चेला उठाउ राश्नितिमा आमी प्रथिस्पर्दा गरनूं राश्नितिमा भोट लड़नू सबहर को मगली कदिकार हो तर फेरीबिन दार्चिलिंग को गरिमाला चोटना भोगोस दार्चिलिंग मा योग्य ब्यक्ति हो रोछन चाहे जुन्चुवे पार्टी बढोस तर आमीचान चो दार बाइर बस्ने माटो जातिकल लागे आमी जंगल पशेक बन्यरला आमी चेताउने गना चान्चू यो बारें तब आले भेरी बाइर बड़ अजारों कोड़ों को ब्यापार बाणी जे वयगो ब्यापारें लाइरें पाडमा बित्रोंने सोड़ेंद गर्म देश आमीला पुक